RCB versus PBKS highlights IPL 2024 Royal Challengers Bengaluru RCB का ipl 2024 में जीत का खाता खुल गया है। आरसीबी ने सोमवार को बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में पंजाब किंग्स पीबीकेएस को चार विकेट से मात दी। पंजाब ने टॉस गंवाने के बाद एक सौ छह का स्कोर खड़ा किया। जवाब में आरसीबी ने 19.2 ओवर में छह विकेट के नुकसान पर 178 रन जुटाए। आरसीबी को अपने पहले मैच में चेन्नई सुपर किंग्स सीएसके के हाथों हार का मुंह देखना पड़ा था। पंजाब के खिलाफ विराट कोहली और दिनेश कार्तिक ने तूफानी बल्लेबाजी की। कोहली ने उनतालीस गेंदों में 11 चौकों और दो छक्कों के दम पर 77 रन की पारी खेली। वहीं कार्तिक ने 10 गेंदों में नाबाद 28 रन बनाए। उन्होंने तीन चौके और दो छक्के ठोके। एक समय आरसीबी की मुश्किल में फंसती नजर आ रही थी। ऐसे में कार्तिक ने महिपाल लोमरोर आठ गेंदों नाबाद सत्रह, दो सिक्स, एक चौका के साथ छठे विकेट के लिए 48 रन जोड़कर बेंगलुरु की नया पार लगाई। लक्ष्य का पीछा करते हुए आरसीबी की शुरुआत अच्छी नहीं रही। कप्तान फाफ डुप्लेसी महज तीन रन बनाकर आउट हो गए। कोहली ने तीसरे विकेट के लिए रजत पाटीदार 18 के साथ तीसरे विकेट के लिए 43 रन की साझेदारी की। कैमरून ग्रीन थ्री और ग्लेन मैक्सवेल थ्री सस्ते में पवेलियन लौटे। कोहली सोलहवें ओवर में हर्षल पटेल का शिकार बने। अनुज रावत 11 बड़ी पारी नहीं खेल पाए। पंजाब की ओर से हरप्रीत बराड़ और कगिसो रबाडा ने दो दो विकेट चटकाए। सैम करना ने एक शिकार किया।
इससे पहले कप्तान shikardhawan ने पंजाब के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए। उन्होंने सैंतीस गेंदों में पांच चौकों और एक छक्कों की मदद से 45 रन की पारी खेली। उन्होंने प्रभसिमरन सिंह 25 के साथ दूसरे विकेट के लिए 55 रन की साझेदारी की। जॉनी बेयरस्टो को बल्ला नहीं चला। लियाम लिविंगस्टोन ने 17 रन का योगदान दिया। जितेश शर्मा 25 और सैम करन 13 ने चौथे विकेट के लिए बावन रन जोड़कर पीबीकेएस को 150 का आंकड़े तक पहुंचाया। शशंका सिंह 21 और हरप्रीत बराड़ दो रन बनाकर नाबाद रहे। आरसीबी के लिए मोहम्मद सिराज और ग्लेन मैक्सवेल ने दो दो, जबकि यश दयाल और अल्जारी जोसेफ ने एक एक विकेट हासिल किया। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की प्लेइंग इलेवन फाफ du Plessis कप्तान Virat Kohli, Rajat Patidar, Glenn Maxwell, Cameron Green, Dinesh Karthik, Anuj Rawat, wicketkeeper, Alzarri Joseph, Mayank Dagar, Mohammed Siraj, Yash Dayal. Punjab Kings की प्लेइंग इलेवन shikardhawan कप्तान, Jonny Bairstow, Prabhsimran Singh, Sam Curran, Jitesh Sharma, wicketkeeper, Liam Livingstone, Shashank Singh, Harpreet Brar, Harshal Patel, Kagiso Rabada, Rahul Chahar.